हाय एवरीवन, आज मैं आप लोग के लिए लंच बॉक्स की recipe लेकर आई हूँ। बच्चों का बहुत ज़्यादा फेवरेट होता है, बच्चों का क्या बड़ों का भी फेवरेट होता है। आज हम बनाने वाले मसाला डोसा बनाने वाले बिल्कुल अलग स्टाइल में बनाएंगे, बिल्कुल recipe वैसी रहेगी, बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने रात में दो कप चावल और एक कप उड़द दाल यहाँ पर भिगा दिया था। उसकी वीडियो थोड़ा सा स्किप हो चुकी है, उसके लिए आप लोग को मैं सॉरी बोलती हूँ। तो यहाँ पर इसे अच्छे तरीके से पीस लेंगे। मैंने मुझे यहाँ मॉर्निंग में बनाना था, इसलिए मैंने यहाँ पर रात में पीस के अच्छे तरीके से रख लिया था। ये जो पेस्ट होता है इससे आप लोग इडली भी बना सकते हैं, डोसा भी बना सकते हैं और उत्तमा भी बना सकते हैं। पर इसमें फ़र्क इतना होता है कि जो हमारा डोसा का पेस्ट होता है हल्का सा पतला होता है। हल्का सा पानी डाल के इसमें हम नमक डाल देंगे और मिला के इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर मैंने एक साइड में कढ़ाई लिया हुआ है। कढ़ाई में एक चम्मच मैंने यहाँ पर ऑयल डाला हुआ है। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद में यहाँ पर मैं जीरा और राई एक साथ डाल दूँगी। और जैसे और जैसे ही जीरा और राई अच्छी तरीके से पक जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे सात से आठ कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता डालने के बाद में वन टेबल स्पून मैं चना दाल डालूँगी और वन टेबल स्पून हम यहाँ पर मूंग का दाल डाल रहे हैं। अगर आप लोग के पास उड़द दाल है तो वन टेबल स्पून वो भी लीजिए, कौन सी भी दाल, मूंग या उड़द, आप लोग वन टेबल स्पून इसमें ले सकते हैं। और इसे अच्छे तरीके से एक सेकंड के लिए अच्छे तरीके से रोस्ट कर लेंगे। और रोस्ट करने के बाद में मैंने दो प्याज लिया था और प्याज को मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में काट लिया है और इसे अच्छे तरीके से एक मिनट अच्छे से कलर चेंज होने तक के इसे अच्छे से पका लेंगे और गैस का फ्लेम लो करके रखेंगे। हाफ टी स्पून इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे, उसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और taste according half teaspoon इसमें हम नमक ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे तरीके से मिला लेंगे। मैंने यहाँ सात से आठ मैंने आलू उबाल के उसे छील कर अच्छे तरीके से ठंडा कर लिया था, बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़े उसे तोड़ लिया था। इसे भी हम डाल देंगे और कढ़ाई में डाल देंगे और बिल्कुल अच्छे तरीके से चम्मच से इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारे जो मसाला डोसे की आलू की सब्ज़ी होती है ना, उसे हम बना के यहाँ पर रेडी कर लेंगे। और अच्छे तरीके से मैश करने के बाद में बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल देंगे और गैस के फ्लेम को हम यहाँ पर बंद कर देंगे। तो आलू की सब्ज़ी हमारी स्टफिंग वाली रेडी हो गई। इसे प्लेट में निकाल के इसे हम ठंडा करके साइड में रख लेते हैं। और आप लोग इसे रोटी के साथ में खाइए या फिर पराठे के साथ में खाइए, ये आलू की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो तो हम डोसा बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर सैंडविच वाला साँचा लिया था, उसे अच्छे तरीके से ऑयल से या घी से ग्रीस कर लेंगे। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि यहाँ डोसा बनाने के लिए तो तावा लेना चाहिए, पर मैंने आज यहाँ पर मैं सैंडविच वाला सांचे का इस्तेमाल करेंगे। क्योंकि अक्सर होता है ना कि हम बच्चे लोगों को डोसा tiffin में देते हैं बना के, तो ज़्यादा करके वो सॉफ्ट हो जाते हैं, बच्चे अच्छे से नहीं खा पाते हैं। तो इसमें क्या होगा ना कि हम सैंडविच वाले सांचे में बनाएंगे, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनता है, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट रहता है कि बच्चे लोग सुबह से शाम तक वैसे ही क्रिस्पी रहेगा। तो सबसे पहले हमने गैस की फ्लेम को ऑन कर लिया था, हल्का सा ऑयल डाल दिया था और उसमें हमने बटर को अच्छे तरीके से चारों तरफ से भर देंगे। और चारों तरफ से अच्छे से भरने के बाद में जो हमारी आलू की सब्ज़ी थी ना, मसाला डोसा वाली सब्ज़ी, उसे हम यहाँ पर चौकोन शेप में या गोल शेप में बड़ी सी एक टिक्की बना लेंगे राउंड करके और उसके तरफ से चारों तरफ से अच्छे तरीके से इसे हम कवर कर देंगे।
और आप लोगों के पास में कोई भी sandwich मेकर होगा तो उसमें भी आप लोग बिल्कुल इसी तरह बनाइए। अगर ग्रिल वाला होगा तो इसी तरह ही बनाना है, बिल्कुल परफेक्ट बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल गैस के फ्लेम को लो करके तीन से चार मिनट बिल्कुल अच्छे तरीके से हमें उलट पुलट करके पका लेना है, जिस तरह हम ब्रेड के sandwich बनाते हैं। आप लोगों को मैं दोनों साइड से दिखा देती हूँ, बिल्कुल एकदम अच्छा सा कलर आ गया है ब्राउन करके और बहुत ही अच्छे से पक के रेडी हो गया। गैस के फ्लेम के बंद करके इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। जो बहुत ज़्यादा यमी बना है, मसाला डोसा हमारा बन के रेडी होगा, या फिर आप लोग बोल सकते हैं sandwich masala dosa बन के रेडी हो चुका। ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी और क्रंची है, अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, जो बच्चे लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आप लोग इसे लंच बॉक्स में या tiffin बॉक्स में दीजिए, ये बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होगा, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो आप लोग इसे हरी वाली चटनी या टमाटर केचप के साथ में खा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए।